नमस्कार, सदानगट की सेफ से बहत्रीन स्कूल बाल भारती विद्यापीट का दुका रहे हैं कल वानी जे और साइंस के नतीजे घोस्षित हुएं बारवीज़़्े के खास और से साइंस का रिजल्ट पूरे सुज़ा चेतर में बाल भारती उच्छ मादिमिक विद्याले का सबसे बहतरी रहा है जिसमें लगबग 158 चात्र चात्राओं ने प्रिक्षा दी है और उनमें 4 चात्र चात्राओं ने 90% से ज्यादा अंग प्राप्त किया है अकांक शा प्रसेंट से उपर अंग प्राप्त करने वालें विशंक्या चावदा रही है और 80% से ज्यादा अंग प्राप्त करने वालें विशंक्या रही है 36 और प्रतम स्रेणी से 132 चात्र चात्राओं उत्तीड है यह बहुत बढ़िया रिजल्ट है और वानिजीय का रिजल मैं और प्रतम स्रेणी से 41 चात्र शात्र हैं उत्रेणु है और व्यवसाइक अधियान में 90% से ज्यादा नो चात्र शात्र उन प्राप्त किये हैं एक बहुती बड़ा रिजल्ट है गर्व करनेवारा रिजल्ट है और निश्टी तुरुप से पुने बाल भारती ने साबित कर द सुजान गड़ के सबसे बहतरें उच्स मादमिक विद्याले बाल भारती उच्स मादमिक विद्याले का दर्शाब देख रहे हैं बार्वी कला बार्वी साइंस और कॉमर्स के नतिजे घोशित हुए जिसमें साइंस में पूरे सुदा चितर को टोप किया है रिजल्ट के मा बहुत अच्छे एंग प्राप्त के उन सब का यहां पर आज सारजनी का रिक्रम में अभी रंदन क्या जाएगा बाल भारती उच्फंद्विद्याले के प्राचारिये में अंदर सिंग जी देवल कॉप देख रहे हैं जो की समारों की तैयारियों में जूटे हैं अपने सा बाल भारती के और बहुत मैनत करता है पूरा स्टाप एक टीम वर्क है इस विद्याले में उसी का फैल है कि बहुत अच्छा प्रणाम हर वर्स रेता है समान समारों शुरू हो रहा है अतिदी गंड मन्चास्त हो चुके हैं विद्याले प्रशार्शन और अभी बाबगन अब देख रहे हैं मन्स प्यासिन हो चुके हैं बाल भारती उच्छ माद्मिक विद्याले का दर्शाब देख रहे हैं जहां पर बार्वी साइंस और आर्ट साइंस और कॉमर्स के रतिज़े गोश्चित उने के बाद में अभी नदन और समान समरावजित के अजा रहा है और इस बार भी चात्र चात्राओं ने विद्याले का नाम रोशन के बहुत अच्छा परिणाम रहा है खासतों से हैं साइंस में पूरे सुदा चात्र में सबसे बहतरी रिजल्ट रहा है बाल बालती का और कॉमर्स का भी र योगदन रहा है और आज अच्छा परिणाम देने वाले चात्रे चात्रों का समान क्या जा रहा है 23 मई 2018 स्याम सवाच्य बजे माद्यमिक शिक्षा बोर्ड रास्थान अजमेर द्वारा कख्षा 12 के विज्ञान वर्ग वानिजवर्ग के परिणाम प्रकाशित होए है और उन परिणामों के अंदर अपने विद्याले का उपक्रिष्ट परिख्षा परिणाम रहा है काफी भईया भईहीन है जिनोंने अच्छे माक्स प्राप किये तो आज उसी के एवज में विद्दाले परिवार ने उन विद्दार्तियों के उत्साह वर्दन और उनके भविश्य निर्मान हेतू एक सम्मान समारों का आयोजन किया गया है जिसमें आप सब पधारे अब डीप प्रजलन वसरस्वति शिल करता हूं कि अब अरे करम का सुबारम मा स्रस्वति के चितर की सामने इप प्रजलित करके किया जा रहा है क्योंकि विद्यल्य इमासरफ्टी का मंदिर होता है। आप देख रहे हैं तमाम अत्रफ्टी गंड अब मासरफ्टी की छिट् liडी प्रधित कर रहे हैं। मुक्यकेतिति की रूप में जाने मानी सिक्षाविति रिखा राम जी कोदरा। और विद्याले की तरफ से मेनेजर नोपाराम जी, निद्यश्रक पागी जी पचार, मेंदर सिंग जी देवल प्रिंसिबल साब और तमाम अत्य थी आप देख रहे हैं और साथ में अभीवाग गंड भी मोजूद है निशित रुफ से मासरष्टी की बगट बड़ी करपा है बाल भारती उच समाथियों की देलायपर हर बरस विद्याले का प्रेणाम सुज़दा चेतर में बहतरी रहता है यह दीप शिक्षा का है जो प्रजित क्या जा रहा है और सतत प्रजित रहता है विद्याले में सम्वान्द समारों का सुबारम मा स्रिश्टिकी पूजन के साथ हो रहा है जिनकी करपा से ये अच्छा प्रेणाम बाल बारती उच्छमातिक उध्यालय लगातार दे रहा है और सरक्षक लक्ष्मान राम जी खिलेरी आप दख रहे हैं मासरस्थी का पूजन करें हैं बहुत साध्जी पुन व्यक्षित्व के धनी है लक्समदाम जी मासरस्थी का पूजन हो रहा है बाल भारती के सभी समूगे परदनाचारिय भी आप देखें यहां पर मौजूद है बाल भारती समूगे और रेकाराम जी सरक्षक है और निद्देशक बागी जी पुचार इसके तीका बहुत बढ़ा यूदन है बहुत सकाराथ तक सोच वाले वक्ति हैं और समूग लगातार आगे बढ़ रहा है आज तो से बाल भारती इंटरनेशनल के माद्यम से पूरे चेतर में एक जागरती पेदा की इंगले स्था की इसक्षा की माइला स्था के मामले में बहुत अच्छा कर रही है बाल भारती की मासरस्थी के पूजन के साथ कारे करम का सुबारम हुआ है मासरस्थी के क्रपा से ही इतना अच्छा रिजल रहा है क्योंकि बहुत बड़ी क्रपा है मासरस्थी की बाल भारती पर ये दीप शिक्षा का है ये जो सतत प्रजलित रहता है बाल भारती में इसमें बहुत इन लोगों की रहती है जिसे वे कास्तोर से मेनेजर स्री नोपाराम जी मंडा और मैला शिक्षा के प्रतिस समर्पीत ये प्राचार एगन सीरी बागर जी पचार जो की निदेशक है भो सकार अत्मक सोचवल बेखती है और कास्तोर से वाल भारति इंटरनेशनल के वंद्यम से अंगरे जी शिक्षा की अलग जगाही है छेतर में रेकाराम जी गोदारा जो की सरक्षक है लक्ष्ण राम जी खिलरी चेर्मेन है वाल भ दीजी विक्ती है चात्र चात्रों के समान में प्रतिबास समान समाराजित हो रहा है साइंस और कॉमर्स में बैतनी रिजड़ रहा है वाल भारति का जैसा कि मंच ने आदेश दिया है और अपना कर्तव्य भी है और अपनी गौरों में संस्क्रिती भी है और चोंकि अपन वैदिकाल से बार बार ये कहते आये हैं अतिती देवोग हो है निसंदेह रूप से अतिती देवता तुले है इनका मान समान गरिमा ये है जिनोंने आज बढ़ाई है और जिनोंने आज ये मंच दिया है और जिनोंने आज यहां पर ये खुशी के पल हमें दिये है मैं सबसे पहले उनका भहत बहुत दिल से रिधे से अभी निधन करना चाहता हूं स्वागत करना चाहता हूं और उजिन tapes में आपणयाले के डारा उजन्य से और विज्ट्ये इसके अलावा हमारे सभी परीचित सामने बैठे महमानों का मैं विद्याले प्रिवार की और से बहुत-बहुत हार्दिक अभिनिंदन करता हूं स्वागत करता हूं परंपरा ये है कि पहले अतीतियों का प्रेचे होता है लेकिन बार-बार मन में विचार आ रहा है कि जिन्होंने आज हमें ये सुब आउशर दिया है जिन्होंने आज हमें ये कारेकरम का आउशर दिया है सबसे पहले तो वो है इसलिए मैं एक बार चाहता हूँ कि इस सब लोग अपने मिलके जोड़दार तालियों से उनका स्वागत करें और उन बज़ा रहने का बहुत बहुत हादिक अभी इनका बहुत बहुत चाहता है अभी जिनका तीलक हो रहा है आप नहीं स्रिमान रेखाराम जी गोजारा मोलते देवानी ग्राम के रहने वाले है और आप सिक्षा के छेतर से जुड़ेवे और प्रधाना चया प्रिंसिपल पत से सेवा निवृत है और केवल प्रिंसिपल से सेवा निवृत है नहीं आपकी अपने छेतर में पहचान भी है और छापर चाड़वा जहां आपने सेवा हैं दी है आज भी आपको लोग बहुत आदर क साथ याद करते हैं और हमारे विद्धियले परिवार में ये आप जूड़े वे हैं आप सरक्षक के नाते और हम सब का माघधिशन करते हैं स्रीमा नेखाराम जी गोदरा पाते पातन दिराजनान है जिनको पहले हम सरक्षक के नाम से संब्धित करते थे अब आपका दाईत वो बढ़ गया अब ध्धक्ष के नाते और यू करेए तो हमारे सब के पिताम है जो हम सब का भरण पोश्चन करते हैं सेलक्षन करते हैं या जिनकी ही बजोलत आज हम सब लोग यहां पर हमें नहीं कि करेब करेब तीन साड़े तीन हजार भीया बैन विद्या अध्यन कर रहे हैं और आपके ही आशिरवाद सुरू कम से कब 200 लोगों के टीम आज काम कर रही ह आपने श्रीमान लक्षमन राम जी खिलेरी आप भी मूलते देवानी के रहने वाले हैं आप अपने विद्याले में निदेशक के नाते हम सब का मारदेशन करते हैं डाइरेक्टर और साथ साथ में आप स्रिक्षा के छेतर से जुड़ेवे हैं तौरा ग्राम में आपके पोस्टिंग है स्रिमान भागेतमर जी पचार खेलेर जी के ठीक पास में आगे विराजमान है डुक्टर वीविक जी यादव आपको अश्री होगा वैसे आप डौक्टर पीएचडी से हैं वैसे डौक्टर नहीं हैं और आम सब का बहुत बड़ा सोभागे हैं कि अब आप हमारे साथ हमारे इस टीम में काम कर रहे हैं अपना जो फाउंडिशन शुरूआ हैं उसके आप कोडिनेटर हैं और फाउंडि प्रिवार के ओर से बहुत अबिनन दन करता हूं स्वागत करता हूं और साथ-साथ मैं आपसे अपेक्षा और निवेदन करता हूं कि जो आज इन भ्यावेनों ने विद्ध्याले को गोरों बड़ाया है यही अगली वार आपके फाउंडेशन के माध्यम से विद्ध्याले है कि कीरती यस मान और सम्मान फैल जाना चाहिए यह हम सब लोगों के लिए कर्टव्या है स्रिमान विद्ध्याले कि इदर दीदियों के तरफ से और भागतनल जी पचार के ठीक पास में आप है स्रिमति कानताजी बागड़ा आपने जो बहीन पढ़ती है उसके माताजी है और आपके ही आशिर्वात सुरूप आज उस बहीन ने अपने को यह गोरों में आउशर दिया है उसने अपने विद्ध्याले में इस्थान प्रप्त किये है आपके ही ठीक पास में विरा अपरुवच छात्र और जिसको विशेश रूप से कहूं तो अति लाड़ला हमारा आती से जैन आज ये वरेंगल से एनाइटी कर रहा है लेकिन लगता नहीं कि ये वरेंगल है कि बालबारती में है क्योंकि इतना ज़्याधा इसका वो और बार कोल आते हैं बात होती रहती है और एक छोटा सा वालग इतना मार्गदर्शन कर देता है यह कलड़न से बाहर की चीज Meng मैं बहुत सारी बार इससे कई बार बात करता हूं कि प्रकार की बात करता रहता हूं लंबी बाते होती रहती है लेकिन जितनी बात करता हूं उसमें यह लगता है कि थोड़ी सी बात कम रहेगी खोड़ा सा ओर करनू मैं बात ठीक है यह इसका एक कोशल है और जो अपने प्रात्मिक विद्ध्याले के परदानचारी है आपके ही ठीक पास में ग्राजमान है स्रीमान अशोग जी भाटी अपने जो बहीन है जिसने विद्ध्याले का नाम रोशन किया है उसके अप्पिता जी है और आप सिलोंग में विवसाइक आप जिकित्सा के छेतर से जुड़ेवे हैं और मेरे साथ जो जुड़ाव है स्रीमान सांतिलाल जी सर्मा अपना सीताराम कोलोनी में उच्चि प्रात्मिक विद्ध्याले है जो इस साल से मादेमिक होने जा रहा है उसके प्रदानाचारी हैं सबसे बाद में और सबसे पहले हम सब के सुप्रीचित स्रीमान नौकाराम जी मंडा सबसे बाद में उसलिए कि आपके सबसे उदर के करमा बैठे हैं और सबसे पहले इसलिए कि आप सब भूमिका में सब्जग मिलते हैं किसी भी काम के लिए आप कहीं भी देखिए नौकाराम जी गुरुजी जरूर मिलेंगे और विसे सुरुप से आपकी सब लोग सुईकार करते ही होंगे निसे दरुप से कि आज ये जो परिक्षा परिणाम हम लोगों ने दिया है और लिया है प्राप किया है उसमें सबसे जो महत्व पुन भूमिका है वो आपकी गुरुजी के देन ये तो किसे भी इसका बुलाए नहीं जा सकता है आपका जो जीधारूपन है आपकी जो लगन है आप जो बार बार हर भिया से हर बहिन से हर इस्टाप के मेंबर से बात करते रहते हैं प्लान करते हैं वह एक बहुत बड़ी मिशाल है बहुत बड़ा काम होता है और हर परिस्थिती में फिर उसका समाधान डूनड़ना इसलिए बैटने के करम में आपका सबसे बात में अपने फाउंड़ेशन जो चलता है उसमें एक डूक्टर वेविच जी आदव है और आपके हिसाथ केमिस्ट्री के एक फ्रेकल्टी हैं श्रिमान ग्यानेंद्र जी श्रिमान ग्यानेंद्र जी आप तीछे ज़्याजमान है जिनको इसे सुरुप से ज्ञान सिंगी पकेल नाम से पुगारते हैं अपनों आप भी सर आगया जी और श्रिमान नाराण जी सरक्षे कहिए प्रेरिक कहिए जिन्होंने उस बहिन को भी प्रेरिक किया है और हम सब लोगों के बार बार प्रेरिक किया है जिसके कारण से इतना बड़ा करेकर्म रखा रहे हैं कि बहुत साधानसी बात लगती है लेकिन आप सब को जानकर के बहुत खुशी होगी प्रशंता होगी कि बाल भारते का परिक्षा प्रिणाम विज्ञान संकाई का सुजानगड में पहले नंबर पर है खुशी का अउसर है कि यह हम सब के लिए अब देखिए विज्ञानवरग में 158 भहिया भहियन थे उनमें से 132 भहियां के पर्स डिविजन है और मात्र 22 भहियां के सेकंड डिविजन है थार डिविजन कोई नहीं और उसके बाद यदि अपने अग्रिकर्ट रिजल्ट की बात करें तो विद्ध्याले का रिजल्ट है 97.50 सुठाइक 9.90 परिक्षा पृणाम है उनमें सर्वस्रेश्थ हैं ऐसके रिक्षाप्रिक्षा पृणाम से 10 can ओडश्याइक लिज़न झरंभे पर से ऊपर चार विएवे 85% से उपर 14 भीयावें 80% से उपर 36 भीयावें और 45% से उपर 63 भीयावें यह सुद भीयावें 40% से उपर मार्स है इसलिए इस परिक्षा परिणाम को और यह तुलात्मक्रिष्टी से देखा जाएं तो अपने सुद्धानगर में किसी भी विद्ध्याले का परिक्षा परिणाम यह नहीं है यह मैं नहीं कह रहा हूं बोड के आंकड़ी कह रहे हैं आप नहीं सोचेंगे कि गुरुची अपने प्रसंसा करने के लिए और विद्ध्याले को क्यों गुरुणान गाने के लिए यह मैं नहीं कह रहा हूं यह बोड के परिक्षा प्रिणाम और बोड की विजल सीट कर रही है आप सब लोगों में से कोई भी कई भी उठाकर देख लीजी और यह कोई नई बात नहीं है इची से भी चला आ रहा है इस बार भी वैसा का वैसा ही है मैंतेमेटिक्स में 90 प्रसंट से उपर 31 भ्यावेट जिनको 90 से उपर मार्ट से यह अपने अपने बहुत बड़ी मिशाल है इतना सामाले बात नहीं होती है और दूसरी बात जिस प्रकार से हमारे पास भ्यावेट गाउं से आते हैं आना जाना करते हैं वो जादस में या नहीं रहते हैं उनका बहुत बहुत जुदे से आभार विक्त करना चाहता हूं और बहुत बहुत उनका धन्यवाद कि उन्होंने पुरेशालवार प्रिशन करके महत से लगत से और यह परिक्षा प्रणाम दे करके इन भाया बहलों के साथ में न्याइत किया ही है साथ साथ में अपना और अपने विद्याले के गोरों भी बढ़ा है इसलिए इनकी स्वाज़ित में भी अप्रिशन करके में बहुत बालता है वाणी जी वरी का खुल परिक्षा प्रणाम है 98.43% मात्र एक भईया का फूरत सप्लिमेंटरी कोई फैल नहीं कोई सप्लिमेंटरी नहीं यह लिट भी अको सप्लिमेंटरी यह बात हुई 45% से उपर 4, 80% से उपर 9 और 50% से उपर 15 भईया लें 1 डिविजन 41, 2 डिविजन 20, 20 और 3 डिविजन 2 गुणात्म के इसका भी देखा जाएं तो 3 डिविजन बहुत कम नहीं के बालता उधर विज्ञानवर्ग में कोई नहीं इधर किवल 2 भी जाती है इसमें एक फूरत भी है और इसमें जो व्यवसाई अभेल विशे है उसमें 99% से उपर 9 भी यवे हैं इस प्रकार से ये दोनों परिक्षा प्रिणाम आपके सामने हैं और वाणी जीवर का प्रिक्षा प्रिणाम भी अपने अप में बहुत सामदार हैं इसमें भुगलान जिल में सब से उपर रहता नाम है आज इसके लिए कहले कि नाम ही काफी है कि आप कहां पढ़ते हैं तो आप इतना कहें कि मैं नोपारान जी के स्कुल में पढ़ता हूँ तो अपने आपको समझेंगे कि ये भाईया आगे जाकर जीवन में जुरूर भुलंदियों को प्राप्ट करेजा भारती समू की तोपर आकांक्षा भाटी को आप देख रहे हैं अपने बाण में प्रतिस सबसे ज्यादा अंग प्राप्ट की हैं और विद्याला का गुरूबड़ है सबसे पहले अकांक्षा भाटी का सम्मान क्या जा रहा है अपने प्रतिस सबस्क्राप्ट की हैं साइंस फेकल्टी में मुँ मिठा करवाई जा रहा है अकांक्षा का इसने पूरे विद्याला का मुँ मिठा कर दी है स्यांदार प्रिणाम दे कर और अकांक्षा के पिताजी का समान हो रहा है अकांक्षा के भाई आप देख रहे हैं आपर मोजुदे जिनका भी समान क्या गया है सब याकांग्शा का समान कर रहे हैं आका श्वामी का समान क्या जा रहा है तीसरा स्थान पाथ किया आपने लगबग बान में प्रतिस्तन प्राथ किये है और साथ में बहिन भी है आका स्वामी का समान हो रहा है इसमें प्रतिस्तन प्राथ किये है आप देख रहे हैं लक्षमर्ण राम जी, पंव्पराम जी चातर का達 नाट कर रहे हैं प्रिजापत का समान रही है, चोथी रिंग प्रापत की विधेलेंबे आपने भी 90% ज़्याधा अंग प्रापत की हैं मैना जी जानू आप देख रहे हैं, समान कर रहे हैं अब बावकों का भी साथ में समान हो रहा है आप देख रहे हैं खुश्या मना जा रहे हैं बाल भारती में आज बहुत शांदार परिणाम रहे हैं बाल भारती उच्पादी विद्याले में साइंस और वानी जैसंकाई में नील का समान हो रहा है नवासी प्रतिशत अंग प्राप्त की है नील ने अभी नंदन समार आप देख रहे हैं बाल भारती उच्पादी विद्याले में साइंस के रिजल्ट के बाद में प्रतिवाओं का समान हो रहा है अनिल का समान हो रहा है अर्चना गुलेरिया का समान हो रहा है इटासी प्रतिसत अंग प्राप्त के अर्चना गुलेरिया ने मेना जी समान कर रही है अर्चना गुलेरिया का समान हो रहा एटासी प्रतिसत अंग प्राप्त की हैं बहतर इन प्रिक्षा परणाम दी है बाल बारती ने चात्रे चात्रों के वीवाओ को भी समान हो रहा है अब गंचाम सर्मा का समान क्या जा रहा है हम बावुजी के लड़के हैं जो यहीं प्रेकाम करते हैं गंशाम ने दो बार अपरिक्षा दि पिषली बार भेथर प्रतिसस्थंकरापक के थे और इस बार 27 परतिसात की बड़ोटरी करके लगब काम करते हैं आब देखते हैं कितना लाड़ उढ़ा जा रहा दोनें हैं । आप थे दाब जी UKा भी खुब सम्मान का जा रहा है। कूणि परिवार जी का भी खुब सम्मान कि जा रहा है। क्योंकि पुत्र ने बहुत अच्छी सफलदार जीत की है गंचाम और उसके पिताजी का समान हो रहा है दुबारा प्रिक्षा दीती पिछली बार 22% गाये थे और इस बार लगबग 89% प्राम्ति है गंचाम ने तौफीक खान का समान के आ जा रहा है आप भी रिपीटर है पिछली बार 24% अंग थे और इस बार 88% प्राम्ति है तौफीक खान का समान हो रहा है समय एटी एट प्रसेंट ग्राम्ति है पुलकित बेगवानी का समान हो रहा है लगबग पुलकित ने तक्समन राम जी और गोदारा जी समान कर रहे है रहा है रहा है और बदाई दे रहे हैं आशिरवाद दे रहे हैं बाल भारती उसमादिम के विद्याला का दर्शाप दिख रहे हैं जहां पर साइंस और कॉमर्स के रिजल्ट के बाद में समान समान हो रहा है प्रतिबास सालीच साथ जातर हो गा जिन्होंने अच्छे परिक्षा प्रिशा प्रिणाम दिये हैं विद्याला परिवार बहुत प्रसनेचित हैं और बहुत बड़ा समार हो रखा गया है विद्यारत्यों के समान में राहूल सर्मा का समान क्या जा रहा है 85 प्रतिशत से ज्यादा अंग प्राप्त के हैं राहूल ने और प्रतिवासाली चातर अतिशे जेन समान कर रहे है राहूल का जो कि बाल भारती का बहुत प्रतिवासाली चातर रहा है इस सत्र की प्रतिवाओं का समान हो रहा है बाल भारती उच्छ मादिम की ज्याला में प्रतिबाओं का इस तरह से सम्मान होता है तो उन्हें चातर चात्राओं को प्रेणा मिलती है अच्छा करने की और इसलिए हरवर्स ये कारेक्रम बाल भारती रिजल्ट के बाद में आयूजित करता है और कितना प्यार कितना सम्मान दिया जा रहा है चातर चात्राओं को आप जिन वित्यारतियों को आज सम्मान सम्मारवाइद के अजना रहे उन सभी को मेरी तरब से अभिवादन, आशिरवाद, मंसपर विराजिप, इस बाल वारती समों के चेर्मेन लिशमन राम जी की लेवी साथ, डाडेक्टर भागिरतमल जी पचार साथ, बेवस तापक आधनी नोपाराम जी और यहाँ पे फाउंडेशन कोर्स के कोडिनेटर डॉक्टर यादव साथ, विविन संस्ताओं के परमगण, इस विद्या लेगे, होन हर बालकों को तराशने वाले समस्त, शिक्षक और शिक्षकान, अभिभावगन और अन्य विद्यार्थी जो इस पंडाल में विराजित है, सबसे पहले बात तो, मैं अभिभावकों को दन्यवाद देना चाहूंगा, कि आपने इस परतियुक्ता की जमाने में अपने बच्षों को शिक्षा कहां देनी है, और ऐसे इस्तिती में आपने बाल भारती का चैन करके, आज इस शम्मान समारों में सामिल होकर, अपने न्याने पर प्रसंता जाहिर कर रहे होंगे, इस बाल भारती में ही प्रवेश क्यों दिलवाये जाए, ये आज साबित हो गया, बहुत सारी साथा हैं इस कस्बे के अंदर, आसपास के चेत्र के अंदर भी क्योंकि शिक्षा का क्रेज बढ़ रहा है, और ऐसी इस्तिती के अंदर, सबू लोग त्रेत्रे के अड़टाइजमेंट के माध्यम से, अपने अपने विद्याले के तरफ आकरशित करते रहते हैं बच्चूं को, अभीभावकों को, लेकिन फिर भी, आप लोगों ने अपने नोने हाल का बविश्य श्वारने के लिए इस विद्याले के मैनेजमेंट को, यहां की फेकल्टे को, यहां की विवस्तान को देखा और उनका चैन किया, चैन करने के बाद में, जो आज आपको कोई एक साल से, दो साल से, कोई तिन-जार साल से इस संस्ता के अंदर अध्यन कर रहा है, उसका प्रिणाम आज आया, उस प्रिणाम से आप गदगद है, प्रसंचित है, आज competition का जमाना है, और 90 प्लस से अधिकी बाद की जाती है, बच्चों का दिमाग भी computer की तरह है, बहुत बड़ी बात है, 90 प्लस मार्क्स लाना एक अध्वुत विलक्षन परतिबागा जो धनी बालक होगा या बालिका होगी, वह ही प्राप्ट कर सकते हैं, यहाँ पे अच्छा प्रिक्षा प्रिणाम दिया, ठेकल्टी का निश्यत रोप से बहुत बड़ा योगदान है, लेकिन साथ में मैनेज इन बच्छों के भविश्य के लिए दिए, निश्यत रूप से बालक बालिका हो गई, कक्षा बारा तक कि शिक्षा जो इसकोली शिक्षा के रूप में जानी जाती है, वो आपकी पूरी हो चुकी है, लेकिन अब आपको क्या करना है, आपकी कंदू के अपर बहुत बड़ इसको आगया, हो सकता है, आजकल तो कॉलेज में, युनिश्योटे में एड्मिसन लेने के लिए बहुत लंबर लाइन लगती है, जिनके मार्क्स अच्छे आते हैं, क्यों मेरिक बेसिस के आधार पर एड्मिसन होता है, बहुत सारे बच्चे तो कॉलेज से वंचित रे जा इंडर एड्मिसन लेके डोनेशन के माद्य में से कोई काम चलाते हैं, लेकिन दरसन में आपका केरियर अब वहां से शुरू होगा, किसी को डोक्टर बनना है, किसी को इंजनियर बनना है, किसी को प्रसासनिक श्यवां के अंदर अपनी दक्स्ता दिखाने के लिए अपना प्रियास करना है, तो सबसे पहले तो आपको एक लक्षे रहेगा, कि मैं एक ड्रेंज्वेशन करूं, मैं ब्यकॉम या बीए करूं, यदि यह नहीं करेंगे, तो हमारे ख्वाब और सपने अधूरे रहे जाएंगे, बार्मी के अंदर अच्छे मार्क्स आगे, और यदि उसको सच्छे अर्थों में कॉंडिंग नहीं मिली, और उसका प्रामर्स सही नहीं गया, तो हो सकता हो बीएश्टी सी करके एक अध्यापक की रूप में चला जाएगा, लेकिन हो सकता है कई वार हमने में देखे हमारे हैच्छे स्टुडेंट थे, जेनों ने देख लिया क बीएश्टी से करके अपना काम चला रहे हैं, जो ब्रिलियंट बच्चे थे, जो आज आई, आईएस अफसर बनने वाले थे, वो आज अध्यापक के रोप में काम कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने ग्रेश्वेशन किया है नहीं, किसी भी आईएस अफसर को बनने के लिए, आईएस अफसर बनने के लिए, आईपीएस और आईपीएस बनने के लिए, कम से कम उसको सनातक की डिगरी चाहिए, वो सनातक की डिगरी चाहिए, वो किसी में करें, चाहिए वो साइंस पेकल्टी में करें, चाहिए कॉमर्स में करें, या वो आर्स में करें, लेकिन वो तो आपको यह देखना है कि मुझे इसको में शिक्षा प्राप्त करके अब मुझे कहां जाना है मुझे करना है तो वो आगे अपने की लाइन में जा सकता है यहां इस बेल्ट के अंदर शेकावाटी बेल्ट में सिये की और के अच्छे पूछ है कंपनीज के अंदर और विशेशत तोर से अभी जो यह नया सिस्टम लागो हुआ है देश के अंदर जीश्ट्य बगेरे उसमें कोमर्स वालों के चेहरे खिल जाने चाहिए क्योंकि उनके लिए सिये के बहुत ज्यादा अवसिक्ता पढ़ने लग गई है इसी तरह क्योंकि आप देख रहे हैं लागों विद्यार्थियों ने एक्जाम दिये हैं कल जो रेजल्ट आये हैं कोमर्स के लगभग बैयारी सज्जार से अधिक विद्यार्थिया क्यों रा अगे बढ़ेंगे लोग इसी प्रकार से विज्ञान वरग में भी बहुत कम लगभग ठाई लाग के आसपास विद्यार्थियों ने विज्ञान वरग में बार्विम प्रिक्षा दिए लेकिन आप आने वाला जो तीसरा प्रिक्षा प्रेणाम आएगा आर्ट का उसमें द सब्सक्राइब कर लेते हैं उसका समाज में कोई भी ओचित नहीं है वो कभी भी जीवन में सफल नहीं हो सकता है वो प्रिक्षा में पास हो गया लेकित जीवन की प्रिक्षा के अंदर संस्कारवान बच्चा होता है वह आगे बढ़ता है हमारे बहुत सारे बच्चे देखते हैं गुटने से उपर प्रणाम करते हैं नहीं भाईया है नबड़ डिक्री में जोकिए गुटने के उ 90 डिक्री जुकिया आप सरम करते हैं जुक नहीं सकते क्योंकि आप में ऐसे संस्कार आये नहीं क्यों लोग चारिता करते हैं कि ठीक है प्रणाम कर लिया हो गया यह भी नहीं किसी के सरण छूने के से क्या होता है अगले आदमे की ताकत अगले आदमे का जो भी वच्चस्वाय वो उसके अंदर अस्तांतरित होता है तो प्रणाम करने का तरीका भी एक संसकारों में आता है तो मैं आप लोगों से यह भी कहूँगा कि यहाँ पे बेवारिक्ता बोल प्रणाम करना और साथ में एक दूसरी के साथ में कैसे घुल मिलकर रहा जाता है ये भी जिवन की एक कला है अब आप जाएंगे अभी पहले गुरु जिन बदाया था कि अब घर छोड़ना पड़ेगा कि उसारी शिक्षाइं जो भी किसी साइड में आगे कहीं मेडिकल में ज थि या किने आप MINžी आप घआ एपड़ेगा तो वहाँ जाकर दूसरों के साथ में तालमेंट अबको पड़ेगा जिसने यान नहीं ख़ा मोर्त प्रक जिवन में कभी सफल नहीं हो सकता है तो सबसे बड़ी बात यह का जो ऎब बढ़ाई देता हूं कि यहां के टीम ने जो यहां के फेकल्टी थी बहुत अच्छे मैनत की बच्चों के साथ में इन्होंने अच्छे प्रियास कि दोड में सभी सामिल होते हैं लेकिन फर्स्ट वो ही आता है जो अंतिम चर्णों में जोड लगा देता है अभी मैंने देखा कि नौपाराम जी के लिए तालियों की गड़गना लंबे समय तक चलती रही क्या कारण था उसकी पीछे क्योंकि नौपाराम जी ने जनूरी से लेकर प्रिक्षा हुई तब तक मैंने सुना था यहां एक्स्ट्रा क्लासेज की व्यवस्ता की थी और देख बाल कर रहे थे और उसी का यह प्रिणाव होता है अन्तिम समय में हम देख लें कि अंतिम दो-तिन महिने में कुछ कर लें नहीं होता है जो जुलाई सी प्रियास की जी और मैंने यहां देखा अभी जुलाई क्या अभी से लग गई यहां सीनियर क्लासेज है और तस्वी ग्लास के बच्चे तो यहां बड़ी ख्लास के बच्चों को भी लेकर बहुत अच्छी बात इन बच्छों को कुछ में कुछ मिल रहा है तो ऐसी स्थिती करों पतिवाकर घुला वालिका इधे ले तोपर बग्र्स के समान करते हैँ, एक रात्ब प्रतिसर्प से जधा अंग लगवग 9-9 प्रतिसर्पक्त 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 में आजी जानू कर रही है, वाले का इपाओ लैक इसी समान गर्जवी। और साथ में प्रेना प्राटा अच्छा की मावी बोजो थे हैं प्रेना प्रेना बागड़ा का समान हो रहा है और निसीत रुप से सभी बालिकाओं को एक प्रेना दी है प्रेना ने अच्छा प्रेनाम देकर अपने नाम को सार्थक किया है प्रेना बागड़ा का समान हो रहा है वानी जी और विज्ञान संकाय के प्रेना प्रेना बागड़ा का समान हो रही है प्रेना बागड़ा का समान हो रहा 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 है इक्यासी का समान क्या जा रहा है प्रतिसस से ज्याद अंक्राप्त की हैं इस गाने वेकास्ति और आरती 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 आपका भी एक करेकर और बागड़ा है प्रेना बागड़ा का समान क्या जा रहा है बहुन के साथ आए। नेहा यादव का सम्मान हो रहा है कैसी प्रतिस्था तक प्रत के निया है बहिं नेहा यादव एपिताजी का सम्मान करते हैं स्रिमान मेंदर सिंगी देवाल नोपारी पचाल का सम्मान नेहा यादव का सम्मान हो रहा है रतना अच्छा रंग का सम्मान के आजा रहा है उनिया सी प्रतिस्था तक प्रत के है रतना ने सम्मान की अगली गड़ी में मैं इन्वाइट करना चाहूँगा बहिं रेगली ने भी 79.60 प्रसेंट हासिल किये है रचना अच्छा रंग का सम्मान हो रहा है रेखा राठोड का सम्मान हो रहा है उनिया सी प्रतिस्था तक के साथ में माता पिता भी हाथ देख रहे हैं चात्राओं ने वानिजे और विग्यान दोनों संकाई में दबदबा रखा है बाल भारती में और यह पूरे राजसतान में भी देखने को आ रहा है कि छात्राइं शिक्षा के चल्ट में जादा सप्राय चितका रही है बाल भारती में वानि जे में तीनों टौपर छैत्राइं रही है पर आम जी गुरुजुनों का सम्मान करे हैं पर मरस्के सिफ्ष्टों का सम्मान लोपराम जी करे हैं और अब लोपराम जी कोलेपेटा जाड़ा इस वेक्टे की सबसे ज़्यादा मेनत रहती है सब स्विकार करें इस पाथ को अब विकास जांगिड का समान हो रहा है जिन्होंने 78% अंप्राथ की हैं शित्यान में प्रतिशत रिजल्ट रहा है वानी जी संगाई का बहुत अच्छा प्रिणाम रहा दोने विसे में प्रतिवा समान हो रहा है जांपर प्रतिवा समान हो रहा है चात्रा है बहुत प्रसंद है क्योंकि चात्राओं ने ज्यादा सपना अरजित की है संसर्मा का समान हो रहा है 76% अंक्राथ की है वाणी जी संकाई में समान की अध्ली कड़ी में मैं इन्वाइट करना चाहूंगा बढ़िया आनन्द जोसी का समान हो रहा है यह बहुत बड़ी बास है कि मतलब मुझे यह मौका दिया गया कि मैं अपने जूनियर्स के लिए कुछ कह सकत्राओं जो कि सबसे बड़ी प्रतिवा है बाल भारते की वो इंजिनिर्ग कर रहे हैं वो कुछ कह रहे हैं और अपने मदब सीनियर्स का फेलिसिटेशन फंक्शन अटेंड कर रहा था और उनको जो गुलाल लग रहा था उससे लगते देख रहा था और बहुत जादा मोटिवेटे बहुत एस्पिरेशन था इसमें लग कुछ करना चाहता था बट वही बात होती है कि सब लोगों को मौका नहीं मलता तो मुझे बस जरूरती तो एक प्लैटफॉर्म की कुछ गाइडेंस की तो बाकी मेहनत करने के लिए मैं तयार था तो वो मुझे मिल गया बाल भारती में करना कर बाल भारती का एक अनुल फंक्शन हुआ था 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 मेरी घीधी पड़ती थिया पर तो उसकी फैमिली मेंबर होने के नाते मैं आया था वो फंक्शन अटेंड करने तो जब मैंने देखा था कि बाल भारती लग फंक्शन चल रहा था और मंच पे बैठे लोगों की इन लोगों के पीश में बिठाने का मोका दिया गया है तो तब मैंने कुछ सोचा था कि काश कभी मैं भी ऐसा कुछ अचीव करूं कि मुझे भी ऐसा मिले बट आज से का पॉल आया इतने बिजी शिडियूल से सर ने मुझे इन्वाइट किया बहुत बहुत थैंक्शन होने तो आज सच में मेरा वो द्रीम रूट फुल हो गया है और मैं सच में बताना चाहूंगा कि बाल बारती एक ऐसा इंस्टिउशन है जहां सिर्फ स्टडीज नहीं होगी बहुत सारे इंस्टिउशन आपको मिलेंगे जहां से रिजल्स अच्छे निकलते होंगे जहां स्टिउशन दिमाह में बहुत सारे फ्लक्शेशन होते हैं बछ्चें बहुत को अचिव करना जाता है पर र Dick woulde ड start to आप उसको अच्छे से फॉलो करते जाहिए और डेफिनेटली आपको छो रिजल्स मिलेंगे वो अलाइक युल बिन फ्लाइंग कलर्स आप देखेंगे कि बहुत अच्छा रिजल्ट है आपको बस करना ही होता है कि टीचर्स की बातों क ऐसे अच्छे से मानना होता है जैसे ल के लिए सब कुछ हैं तो बस मेरा मतलब 12 कर यहां से बहुत अच्छा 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 राता और मैं कभी चाहता नहीं था कि एटेज्मेंट टूटे तो मैं 12 के बाद मैंने में को इंजिनेरिंग करना था तो मैंने एक साल का ड्रॉप किया और मैं कोटा चला गया कोटा काफी मतलब प्रॉब्लम स्वेस करनी पड़ी क्योंकि मैं पहली बार गर से बाहर निगला था और जो जितना प्यार सब लोग के बीच में यहां मिलता था वो सब इकदम सा हो गया था तो लैक मैंने ये फिल किया कि एक साल जो होता है वो एंजिनेरिंग के एंटरंस को क्लि प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो लोग अपने घर पे रहके भी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं और जो हूमली एंवारमेंट जो जरूरत होती है जिस चीज की जो कोटा है सीकर जाए नहीं मिल पाता वो लोग यहां पर ले सकते हो और आप इस्टेडिस को बह और ऐसा मेरे नहीं था क्योंकि मुझे जो एक्सपोजर मिला था 12 तक का वो यह था कि आपको बस महनत करनी है आपको पढ़ाई करनी है और पढ़ाई से ही जो है सब कुछ आपको मिलेगा तो फर्स्ट यह में एक सिंसर स्टूरंट की तरह पढ़ाई करता था और उसका करनी है तो कि कोई पढ़ाई कर दो एक करूद दो काई थाट था टे यह डिप रहन रहाएं एक तो इस दोड़े आपको कंट्री में भी औलोर इंडिया के स्टूरंटे रहन से राते हैं अर जो चुछ भी कं नहीं होता बच्चों का गजग उगा तो लोग किस कर जा जा चा को वो चीज बहुत अच्छे से मिल गई तो जो चीज मैंने लाइक करी थी इंग्लिश मीडिया में बड़े स्कूल्स में ना जाकर वो तो मैंने कवर कर लिया और मेरा सेकेंड रैंक भी आए स्टेडीज में और वो लोगो चीज कवर नहीं कर पहे जो उनोंने बालबारती में ना आकर मिस कर दी थी तो इंस्कार चैसे अच्छाब तो यहां पर मुझे सीखने को मिला और मैं बहुत बहुत भाँद इस इंस्टिशन का कि उन्होंने मुझे एकना कुछ दिया लाइफ में तो फॉस्ट यर की रिजल्स की बाद मुझे से भी पूछा गया था अपने कॉलेज में की आपका बैक्ग्राउंड के सारा है आप हमेशा से बहुत अच्छे मतलब स्टूइंट रहे थे या ऐसा कुछ मैंने का मैं बहुत साधारन जगे से आया हूँ बस मुझे मिला था तो एक स्कूल जिसने मुझे इतना अच्छा बना दिया जो असाधारन टाइप का कुछ बना दिया तो मतलब यह मेरी जर्णी थी अभी सेकेंड यर भी मेरा कंप्लीट हो गया है तो बस मैं आप लोग से कह जाँगा कि आप लोग को कभी वी किसी वी फीड में आगे किसी गााइदरश यसिस्टेंश की ज़रूष घृत है तो अप मिस्से कॉंटे कर सकते हैं裏रा फिया फेस बूक पर लोग ने को अपरोच कर सकते हैं मेरान ना अपने महिं चितनी से प्रोग मेरा ने लिए सकते दिखा टा कि और रिबया कि अच्छ निलेका है इतने अच्छे प्रज़र्ट से फोलिदर निकालना है today मैं थोड़ेंगे था इतने च्छे टीचर्ज अच्छ निलेगा अच्छा कलर था, वो मेरी पूरी लाइफ का या आप कह सकते हैं, पहली होली जो मैंने सच में खेली, वो मिठाई जो मुझे किलाईगी, वो सबसे मीठी मिठाई थी, जो मैंने आज तक खाई लियो, तो आप लोग भी ऐसा से कर सकते हैं, आप लोग अपने पीचर्स को कुछ रापस इन रिटर्न दे सकते हैं, वो रिजल्ट अचीव करके, तो टीचर्स ज्यादा कुछ नहीं चाते हैं, दो ही लोग होते हैं, जो अपने से आगे, अपने स्टूरेंट्स बच्चों को निकलते हैं, बाकी हर जगे, आपके फ्रेंड्स भी हो, आपके सिब्लिंस भी हो आपसे कंपीट करते हैं कि हम आगे निकले हो नहीं, पर आपके टीचर्स और आपके गार्जन्स हमेशा ऐसे जनव में रहेंगे, जो यह चाहेंगे कि नहीं बेरा बच्चा मुझसे भी आगे निकले, तो आपको उन लोग को अगर कुछ रिटर्न में देना हैं, और वो डि आपको यह कर पाया, तो बस मैं आपको यह ही कहूंगा, तो आपने उनको उनको कुछ रिटर्न में दे सकते हैं, और बाकी आप लोग की लाइफ बहुत आस्पारिंग रहने वाली आगे, क्योंकि आप लोग को कुछ आडवांटिज रहेगा, उन और सब बच्चों के तो बस यही कहना चाहूंगा अब बाकी आप लोग को कभी भी कोई असिस्टेंस ग्याइडन्स की ज़रो तो आप लोग में किसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं अभी तुर का समान किया जा रहा है पिच्छाइशी प्रतिशाति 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 के साइंस फेकल्टी में और विभाव का समान हो रहा है प्रतिशाति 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 के समान हो रहा है पाल भारति इंटरनेशनल में जब भाल भारती उच्समादी मुझ्याले में साइन्स और कोमर्स के रिजल्ट के बात में पृतिवाउं का समान हो रहे हैं जिन्हों ने 25 प्रतिशत जैसे यह प्राप्त किये हैं कि चबी शर्मा का समान क्या जा रहा है तो इस यह प्रतिशत अगरी है छवी ने आधिस नाधिस साइंस फैकल्टी बें इस प्रचिश इंग रात्रो्ट का समान के जारहा है छोरासी प्रतिस्द्ञ अच्पतीरी व्याथ है ने के स्पिताजी इसक्रमान भाड़ां जार्शती नहतर परूंगा और दूपाराम जी सिक्सकों का समान कर रहे हैं जिनकी बदोलत चात्र चात्राओं ने इपरिणाम दी है सारे साइंस फेकल्टी के सिक्ट्राओं उदराम जी का सबसे ज़्यादा समान किया गया है उदराम जी की फुत्री चैनिका का समान किया जा रहा है इन्होंने भी 84 प्रफिस्द काथ की है उदराम जी की फुत्री है साथ में ममी का समान भी हो रहा है मिसेज नोपराम जी मंडा का समान हो रहा है वहिन कुष्पू के परिवार से गर कोई आए आप तक रहें उद्सव का माहौल बाल भारती में समय है समय की फुत्री को मारें और ऑजके तरी का था समय है अरत मैं नरेश का समान किया जा रहा है फिकास चाइल ने फिचा सी परतिसंद्द क्राफ्त की है काभी समान हो रहा है कालोजी का वावलाल मंडा का समान किया जा रहा है CT 2001 सिप्रतिसती गवावलाल बिने में साइंस विसे 30 सिप्रति किने वाले साथद्रों का समान किया रहा है संदीबूरी का संपर्तिशत के सांट्री जैनकरत वैविद्धा coalition के सब् assessments QA स्थीनस सभ्षाथ का सांट इंदिश्च में 72 का सब्सक्राइए स्वान हो रहा है। सांस में सुजान कतोप रिज्ल्ट रहैं बाल भारतिका औरोमठी उसमादिे द्ज़िधा बीदा कर दिशाद देख रहा हैं साइंस है कि गैलोत का समान हो रहा है कैसी प्रतिस्ट अंक्राफ्ट के जोती ने और साथ में अभीबावकों का समान जांगीर का समान हो रहा है कैसी राकी सर्मा का समान क्या जा रहा है मैं भी चाहता हूं असी प्रतिस्ट से ज्यदा अंक्राफ्ट के राकी ने और अभीबावकों का समान भी साथ में मम्ता जांगीर का समान हो रहा है ऐसी प्रतिस्त अंग प्रप्त के हैं आश है ना बॉनो का समान दो रहा है 10 सब्हुंदख weddings कि ज्यादा अंग प्राप्त की हैं तो साथ में परिजिनों का भी इस पॉइंट साथ प्रतिस्ट अंग प्राप्त की हैं गिजराज ने विनोद बिजारनिया का समान हो रहा है जिन्नोंने प्रतिसत अंग प्राप्त की हैं तो पराम perspective समय आगे हैं बाल भारती उच्छ समानिया प्रतिस उखते हैं प्रतिवा समान हो रहा है साइंस और कॉमर्स के शैंदार प्रणिया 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 प्रणि कि मलजाट का समान किया जा रहा है अब भारती किलका का समान किया जा रहा है और अब भारती किलका का समान किया जा रहा है बारती ने उन्यासी प्रति सतंक्राथ के है और बारती के भाई का समान हो रहा है आप देख रहे हैं खुशिया मनाई जा रही है बाल भारती उस्चमाती में क्विद्याला के दर्श आप देख रहे हैं साइन्स और कॉमर्स में अच्छे परिणाम के बाद में परतिबाओं का समान हो रहा है किताराम का समान क्या जा रहा है सत्तर प्रतिस सतंक्राथ की हैं सिताराम ने के लास जाकड का समान क्या जा रहा है सुक्देव भामों का समान हो रहा है समीर कुरेशी का समान हो रहा है समीर कुरेशी का समान इस समय हो रहा है साइंस फेकल्टी आप देख रहा है इनके लिए बाप देख रहा है जोड़ता तालिया बज़ रही है सभी सिक्ष्णों का समान आप देख रहे हैं चेर्मेन लक्षमनाम जी खिलरी और डारेक्टर बागिर जी पचार कर रहे हैं बहुत मेहनत के इंसिक्ष्णों ने इसी की बदोलत ये परिणा मिले हैं लक्षमनाम जी खिलरी पागिर पचार और कराम जी गुदारा सभी सिक्ष्णों का समान कर रहे हैं बहुत में और को लक्षमनाम जी खिलरी ऑगयर विल्डरी खिलरो कर रहे हैं अगनूप ट्रॉलोंट मे Υा भी गुक्रों जिक्यार श्रॉवत जी खिलरी स्प्छरह हैं आप लोगों का क्या दाइतों बनता है। तो फिर आप लोग पीछे कैसे बेठे हैं। प्राटारी, जीचाना पॉ達ली, तो बनता है। प्राटारी, गीकाना। प्राजाय के दूटार के उन्हें जोटा शुल में अपना थे जोटा समान कर गया उख्ताइब जिनने हाद लिए उठ्मादी की जालें में प्राजारी आप गराइब सेकंडरी स्कूल के प्राजारी थे सबसे शांदार व्यक्तितों का समान अब हो रहा है जिनके अनुसरासन की बदोलेद सपता मिलती है नोपाराम जी मंडा का समान क्या जा रहा है जो कि मेनेजर है इस समूगे और प्राचारी जी आप देख रहे हैं नोपाराम जी का समान कर रहे हैं बच्छे लोग प्रिये देखती हैं इस जाले के आप देख रहे हैं डाइरेक्टर बागिर जी पचार का समान क्या जा रहा है बागिर प्राचार का समान क्या जा रहा है बहुत लिए देखे रहे है बाली का विद्चले की प्राचारी मेना जी जानू का समान चात्राइं कर रही है आप भी बहुत अनुस्तासन के लिए सिक्षिका है और बहुत सम्मान करती है चात्राइं मेना जी का मेना जी जानू का सम्मान हो रहा है मेना जी जानू जो की बाली का विद्याले की प्राचारी है उनका सम्मान क्या जा रहा है वाल्भार्टिशे ने सबिंडे स्कूल के नहें दरूंगा कि मंच पर आएं माशार नगए करना हमारे सभिस्ता के चेहर मैं श्री लक्समादाम जी के लिए हैं विए अनुपरामजी मंदा श्री रेपरामजी बोगरां पर्दानचारी सिर्में देवन, मैना दी जानू, सांची राजी सर्मा, और प्यारे दफ्चों. सरफ फर्तम, टुवल, साइंस, एंड कोमनर्स के सभी बहिया बहिनों को आर्दिक बदाई और सुल्टाम्ना, किसी बच्चे को आसा के अनुरू प्रिजेज गिलना होगा, किसी वो आसा से ज्यादा, या किसी को आसा से कम. हो सलता है, कई मार्की ठीक नहीं हो, कई अपनी मेनट में कमी रही हो, तो जो भी हुआ है, साइची हुआ होगा, अपने या भी बालिकाओं के लिए विशेश मांग करेंगे, बालिका माविद्याले संचालिक किया जाएगा, जो की फ्रेश्टिर बी-ए और बी-ए-सी रहेगा, बी-ए और बी-ए-सी, तो जो साइंस और कॉमर्स के बच्छों के लिए, डिफेंस अकेडमी का सुभारंद किया जाएगा, राजिस्तान की नहीं बलके, भारत की एक नम्मर की जो डिफेंस अकेडमी है, टेगोर डिफेंस अकेडमी तुच्छामन की निर्देशन, और बाल-बारती गुरूप के परबंदन, दोवारा टेगोर डिफेंस अकेडमी, परबंदन, परबंदन, आपण डिफेंस अकेडमी का संचालन करेंगे, जिसमें साइन्स मैप, आइ, कॉमर्स, बायो और एगरिकल्चर के जो बच्चे हैं, बायो के ले सकते हैं, एगरिकल्चर के बच्चे हैं, वो एडमिशन नहीं ले सकते, तो उनके लिए तेन परकार की एक्जाम रहेंगी, नेवी, ऐर्फोर्स, और आर्मी, एर्फोर्स में दो परकार की हैं, और आर्मी से लिटेर बेस है और जो भी जिसी परकार की जो भी सेवाई है या जिस परकार की विक्यत्ति में होगी उसके एकोर्डिंग ट्यारी करवाए जाएगी इसके लिए जो मियंतम आयू सिमा है वो साथी सोड़ा वर्स और प्रापतांक है वो 65 परसेंट तो जो भी वहीं जो भी वहीं चुख है वो नवी एरफोर्स की तियारी आर्मी की तियारी अपनी बिये बिकों या बेसी के साथ कर सकते हैं इसमें दो तरह के बेज इस्टार्ट होगे एक गारिंटी और दूसरा नौन गारिंटेर और बहिनों के लिए माविद्याले का समचार्यों किया जाएगा जो भी बहिने इच्छोग है अर जिनको भुस्वास है वो निसी द्रोप से या तरवेश ले सकती है बेज सी बायों औ यह थी त hacen standards क्लिया इक विल्ड़ाले परिवार्ण के ऑवार्थो और सबीबचू को जिन्हों बहुत अच्छा प्रिक्षर प्रिक्ष्ण प्रिक्षण प्रिक्ष़ प्रिक्षण प्रिक्षय गजिसे में एक प्रिक्षरम स्टेव का में तो MORत तीम को साइस यूर क् प्रेंटर अपने स्टार्ट किया फांडेशन, फांडेशन में मेंबर्स में अपने फ्रिजिक्स की जो सबसे अची फेकल्टी है, साइट से कावाटी में अपन कह सकते हैं, दोक्तर उगे क्या दो, जिन्होंने पांच बार मेट कलियर किया है, पीएस्टी है, आप उठा के द केमेश्ट्री की पटेल सर, तो मेट के लिए जो आप परिचित हैं, कपिल जी और बायों की जो नहीं फेकल्टी आई है, सो निसर, तो सब मिलकर निस्षी तूप से एक बहुत ही अच्छा प्रेणाम देंगे, और विवेक्सर और विवेक्सर की टीम से अनुरोड है, कि वो जेई एडवांस, में निस्षी तूप से से काओटी में अपना टोबर जेल दें, और महिंदर सिंग जी और महिंदर सिंग जी पूरी टीम, निस्षी तूप से इस बार जब प्रिच्छा प्रेणाम रहा है, उससे कही गुना प्रिच्छा प्रेणाम आपको देंगे, और इ अपना समाज और स्कूल का नाम निशित रूप से आप रोसन करेंगे बाल भारती उच्छ माध्य विद्याले का दर्शाप देख रहे हैं जब भी कोई परिणाम गोशित होता है तो सब की नजरे सुदान गड़ में बाल भारती विद्याले पे रहती है क्योंकि यहां से टोपर निकलते हैं यहां से मेरिट निकलती है हलांकि राजस्तान बोड ने मेरिट का सिलसला बंद कर दिया है लेकिन परिख्षा परिणाम अपने आप में ये बोलता है कि विद्याले कैसा है और साइंस और कॉमर्स में दोनों में बाजी मारी है बाल भारती ने साइंस में तो पूरे सुझलांचल को टोप किया है और बहुत बढ़ी अच्छा लग रहा है इतनी बड़ी सपलत आपको मिली है सपलता मिलती है तो हम किसी को सरे उसका देते हैं आपको क्या लगता आपकी सपलता का सरे ज्यादा आपको इसको देना चाहेंगी सब से पहले तो स्कूल का बहुत सपोट रहा, हमारे टीचर्स का रहा, उसके पाथ परिवार का भी खूब सपोट रहा, मेनद भी खूब की, पूरे स्टाफ ने पूरे साल मेनद की, स्कूल का बातामनन भी बहुत अच्छा था और सब की मेनद का ही रंग आए कि आज sperma अच् सबस्क्राइब इस्कूल में भी बहुत ज़्यादा पड़ाई होती थी और गर पे भी चार-पांच गंटे हम अपने आप के लिए निकालते थे पड़ाई के लिए निकालते थे उसी का नतीज़ा यह रहा कि इतना बड़े हमान रिजल्ट रहा है सबका अकांक शाय बहुत महत्पून सवाल कहा जाता कि आजकर लड़के लड़के ज़्यादा मोबाईल में उल्जे रहते हैं उसी के कांट पड़ाई प्रभावित होती है आप क्या इसे समयते हैं इस बात से हम बिलकुल समयते हैं कि हमानते हैं कि मोबाईल है आज की जनरेशन में बहुत हुप्योगी लेकिन ज़्यड़ से ज़्यदा टाइम अगर मोबाईल की तरफ दे तो अपना जो पड़ाई का टाइम है वो पूरा उसी में चला जाता है तो मेरे इसाब से तो यहिए कि जिनना अपन पड़ाई को दे सकें जिनना हमारा करियर बन सकें में इतना ज्य काम में ममी का हाथ बढ़ाते हैं वेसे तो है गर में सब करने वाले इतना प्रेशर नहीं रहता है फिर भी अपनी इचासे सब करते हैं यह थी आकांग्शा बाटे जिन्हों ने टोप किया है बाल भारती को 93% के करीब अंग प्राप्त की है और बहुत अची बात कही है कि माता पिता का सपोर्ट हैं शिक्षकों का सपोर्ट हैं और एक बहतोवन बात जो मॉबाइल सेंसमन दित कही है कि अगर आप मॉबाइल में ज़्यादा उलज़ रहेंगे तो आपको सब्लता नहीं मिल सकते हैं ज वानीजे संकाई में भी रिजल्ट बहुत अच्छर है टोटल 97% रिजल्ट रहा और अब मेरे साथ वो लड़की है जिसने वानीजे में टोपके हैं शित्यासी परतिससत से ज़्यादा अंग प्रापके हैं और प्रेना हमारे साथ हैं प्रेना आपको बहुत अच्छा प्रे आज मेरे इतने परसेंटेज आए मैं बहुत खुश हूँ बस लड़किया अक्सर मैं देखता हूं कला संकाई या वानीजे में रूची रहती हैं वानीजे में बहुत कम लड़किया रहती थी आपने वानीजे स्विससे क्यों क्यों चुना विकाज फूचर में अभी सरकार ने जी एस्टी लागू की है तो उसमें बहुत आगे फ्यूचर है कॉमर्स की विध्यारतियों का मैं जाती हूं कि जदे से संक्या बड़े कॉमर्स की विध्यारतियों की कॉमर्स की विध्यारतियों की जदे संक्या बड़े और कॉमर्स बहुत अची फिल्ड है उसमें चा पांच घंटे और सुबह जल्दी उट कर राद को लेट सोके यही बस मैं प्रेना आप से यह स्वाल करना चाहूंगा आपको लगता है कि मोबाईल है वो पढ़ाई को प्रभावित करता है जी जरूर मैंने तो बिल्कुल टोल थे मोबाईल चलाया नहीं था और मेरे पास था में बसमें दो पर नहीं लिया नहीं फुटा कि बढ़ाई दिश्टाव हो गी और सभी बात है कि मोबाईल मतलब उनको गडता मुबाईल को अपारवा कई मेरी वह defect प्रभावित करता ये करह को मैंने तो मोबाइल से नहीं मेरे पास मोबाइल है भी नहीं और यह निश्चित रूफ से कि आज की युवाओं को मोबाइल बहुत ज्यादा डिस्टर्ब कर रहा है अगर आपको कोई लक्षा हसिल करना है तो क्यों पड़ाई पर ध्यान रखना होगा जिस तरह से आकांक साव प्रे चाहिए किसी ने 90% चे ज्यादा अंग प्राप्त कि हैं और सभी विक्टिशिन के साथ आप देख रहे हैं हैं सुजान गट के सबसे बहतरीन विद्याले बाल भारती उस्वादिम्ग विद्याले का दरिशाब देख रहे हैं जहां पर साइंस और कॉमर्स के प्रणाम घोश जिसमें 4 चाहत्र चाहत्रों ने 90% से ज्यादा अंग प्राप्त कि हैं और लगबग 158 चाहत्रों ने जो परिक्षा दी उन्हें 132 प्रथम स्रेणी से उप्तिरण है ये एक बहुत बड़ा रिजल्ट है और साथ में वानीजीय विशे का जो प्रिणामा प्रतिशित रहा है और यूँ सारे टॅपर्स आप देख रहे हैं जिनके चैरे पर खुषिशाप जलक रहे हैं और सभी विक्तरी चिन के साथ आप देख रहे हैं विधयला के गोरो बढ़ा है और इन तमाम छात्र चाहत्रों को नमन करता हूं और इनके उजल्भाविशे की कामना करता हूं पड़ाई में चात्राइं अबल रही है और ये रिकोर्ड बाल भारती का भी रहा है ये सारे टीचर्स और इस्टुडेंट्स आप देख रहे हैं जिन्हों ने सत्र दोजार अठारा के साइंस और कोमर्स के प्रणाम में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके आज समान प्राफ् करते हैं और 17 को पड़ाई के लिए प्रेजित करते हैं हमारे साथ है मैनेजर नोपर आम जी मंडा जो पिसले दो दसक से सुधान गट में शिक्षा के च्छतर में बहुत बड़ा नाम बन चुके हैं आई बाचित करते हैं सर बहुत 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 बदाई आपको बहुत बह करते हैं मैं सबसे पहले समस्त सहर वाश्यों को धन्यवाद देना चाहता हूं जिन अभिभावकों ने हमारे उपर विश्वास करके अपनी बच्चों को हमारे पास बेजा और आज हम उनकी हमां प्रिक्षा में खरे उत्रे संपूर्ण सुजानगड सहर में बाल भारती वि 80 से अबाव 31 बच्चे हैं पिचोतर से अबाव 43 बच्चे हैं आल और रिजल्ट हम देखते हैं सम पूर्ण सहर का उसमें से 93.50 बाल भारती विद्यापिट का है अन्य किसी भी संस्ता का इतना सरवसिश रिजल्ट नहीं है मैं मेरे पूरे श्ठाब को और इन बच्चों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि इनों निकड़ी महनत करके हमारी उपर विश्वास करके नियमित आकर के जो परिणाम दिया है उसके लिए हम इनका भारी रहेंगे और मैं इन बच्चों से उजल्बहुशे की कामना करता हूं कि वे आगे जाकर के अपने लोग से आग रहें कि इनको आप संभाले रखें एक साल ताकि अपना उजल्बहुशे की इन बचों की बना सके और इस सहर में भारत की जो स्रुश्वेस जो टीम है कुछामन की एकेडमी उनका उसका उसके माधिम से हम फांड ये नेवी एरफोर्स की तैयारी शुरू की है माधो कोलेज में और मैं विश्वास दिलाता हूं कि अगली साल जब रिजल्ट आएका नेवी एरफोर्स का वसमें हम पर्थम इस्तान पर रहेंगे और अगले साल जो परिक्षापरिना माने वाला है वो भी आज में प्रदेग्या करता हूं कि इस रिजल्ट से भैतर रिज प्रिश्ट रहेगा और इसी का लगातार हम आज से प्रियास करना शुरू कर दिया है जबकि इसका प्रियास तो हमने एक महीने से पहले ही शुरू कर दिया लेकिन बार-बार मेरा निवेदन है कि हम पूरे सहर में चाहे रहें साइंस फेकल्ट के नाम से बाल भारती विद् पुष्प की तरह चारों और फेले जैभार जैहिंद बहुत बड़ा सपना है कि विद्याले की महक चारों और फेले इसके लिए उन्होंने सिक्षिकों से आवान किया है बच्चों से आवान किया कि जो प्रतिसता आपके बने वो गिरे नहीं और ज्यादा बड़े कड़ी म परामजी मंदा अनुसासन के मादेम से बचों को एक स crispy टेक देने का प्रियास करते हैं और उसका प्रिणाम है कि लगातार विद्याले का जो प्रिछा प्रिणाम का सपलता का जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है और अब इस विद्याले के प्रमुकिस्तम निर्देशक जिनके निर्देशन में पूरा कारिय होता है आप बाल भारती इंटरिनेसनल बाल भारती उसमादियों की देला है और पूरा छेतर का कारिय देखते हैं और रिजल्ट जब आता है तो सबसे कड़ी नजर आपकी रहती ह पूरे प्रणाम को हमारे सामने प्रस्तूत करते हैं निर्देशक भागितमल जी पचार अमारे साथ वंचे बात कीते हैंगे सर बहुत-बहुत स्वागया था आपका बहुत सारी बदाईया आपको बहुत ही अच्छा प्रणाम खास तोर से साइंस में आपने पूरे सयोग से अभिबावक बच्चे टीचर्स परदानाचारिये पूरा मनेजमेंट सभी ने परतेक्स रूप से सयोग दिया और निश्चित रूप से एक जो मुकाम आसिल करना चाहिए था वो किया है और यह जो परकिरिया है निश्चित रूप से आगे भी जारी रहेगी जो प्रिक्षा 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 है और और जो रिजेल्ट है वो भी बालबारती विद्याफीट सेनेर सेकंडी स्कूल का एरा है टोपर्स में 90 एंड अबाव चार स्टुडेंट हैं 80 एंड अबाव 36, 37 है 85, 14 है और 75 से उपर 63 यानि 63 बच्चे हैं 75 से उपर 40 परसेंट स्टुडेंट से जो निश्चित रूप से पूरी टीम ने बहुत ही अच्छी मेनत की है और उसका प्रेणाम है यह कोमर्स के अपन बात करते हैं तो कोमर्स का जो परिक्षा प्रेणाम है वो भी बहुत अच्छा रहा है कोमर्स का टोटल जो रिजेल्ट है वो 78 परसेंट रहा है यह एक बच्चा है वो सप्लिमेंट रही है बाकी सब बच्चे अच्छे एंकु से उत्तिर्ण हुए हैं तो इसके लिए में पूरे चातर अभिवावग सुपचिंतक और जो इनको खटिन परिश्रम करवाते थे वो टीचर्स प्रेंशिपल और मनेजमेंट का जो परतेक्स है परतेक्स रूप से सयोगरा उन सब का आवारी हूँ और निशित रूप से आगे भी यह सयोग मिलता रहेगा और इसी से अ पूरे दर निशिये के साथ अगली बार निशित रूप से चुरू जिले में एक अपना विशेस हस्तान होगा साइंस के मामले में यह मैं आपको खह सकता हूँ इसके पिछे दो कारण है एक तो अपने फाउंडेशन स्टार्ट किया है तो फाउंडेशन की जो फेकल्टी है अपन साइंस बात करते हैं फेजिक्स की बात करते हैं और फेजिक्स की जो अपने पास फेकल्टी है वो साइध आपको पूरे सेकावाटी में नहीं मिलेजगी डॉक्टर विवेक या दो जो पांच वार नेट क्वालिफाई हैं पीस्टी हैं एनाईटी आईईटी सबसे उ समबच्चों में रिजेल्ट का एक अलगी आनन्द आता है उसको याद भी किया जाता है तो मेरी उनसे बहुत अच्छी गहरी मितरता है और उन्होंने इस आग्रह को सुविकार किया मैंने का सर यह आपको सर अमारे हैं सोजानगर भी मिल सकता है तो जो आदमी जेपूर या सिकर छोड़ के इस एरिया में आये हैं तो आप निशित रूप से एक जुनून के साथ हो आये हैं और उसी जुनून में वो लगे वे हैं और अपनी जो अपेक्स हैं हैं उन पर वो निशित रूप से खरे उतरेंगे दूसरी जो फेकल्टी है उनके अपन बात करते हैं आग धंगापुर सिटी उनका स्कूल चलता है जिनकी 17 मेरिट एक साथ आई थी उस स्कूल में लंबे समय से आप अड़ा रहे थे तो मैंने मेरे मित्र से आग रहे किया मैंने का एक केमेश्टी के अच्छी फैकल्टी दो कि मुझे नुक्सान होगा तो मैंने का एक जिगे नुक्स सेतर में एक नाम चलता जिनका मैत में वो मैट्स के लिए हैं तो केमेश्टी फिजिक्स मैत बायों के लिए नहीं नुक्ति दी है सोनी सर वो भी बहुत अच्छे सर हैं निशित रूप से पूरी टीम मिलके एक बहुत ही अच्छा वातावन त्यार करेगी और उस वातावन क जितर में आप और कदम बढ़ा रहे हैं जिसमें डिफेंस अकेडमी है महावी द्यालाक की स्थापने उसकी जान करें दीजी आँ सर समय के साथ समय परिवर्तन सील है और समय के साथ कुछ परिवर्तन करना भी जुरूरी है लोगों की जो मांग है डिमांड है उसके साथ जाना पड़ता है तो अभी जैसे आपने कहा कि डिफेंस अकेडमी हमारे दो तिन साल से इच्छा हो रही थी कि बहुए लोग कह रहे थे कि सर्थ बाहर जाना पड़ता है डिफेंस अकेडमी स्टार्ट करो लेकिन कोई भी चीज स्टार्ट करें तो एक ब्रांड और सिरी मादव को लेज पाबोडाव का चैन किया है तो टेगोर और बालभारती ग्रूप मिलके इस डिफेंस अकेडमी को चलाएंगे और निशी दूप से जो परिक्षा परिणाम उनकी मेन ब्रांच में आ रहे हैं उससे भी बेटर परिणाम इसमें देने की कोशिज करेंगे महिला मावी देले की जहां तक बात है पेरेंट्स बोल लेते बहुत लंबे समय से कि सर महिला मावी देले स्टार्ट करो तो वो भी अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं BA और BAC BAC में बायो और मैत है BA है इसके साथ एक थोड़ा सा एक हमारी गुरूप की एक आदत है कि कुछ नया परियोग करें तो इसमें एक नया परियोग यह रहेगा कि इसमें जिक्ये डिजनिंग और मैत की तिनों की बराबर कलास से चलेंगी प्रेश्ट एर में चलेगी सेकेंडेर में चलेगी और फाइनल एर में चलेगी तो निशी दुरूप से बच्चा जब ग्रेजवेशन करके बाहर निकलता है तो उसको यह नहीं लगता कि मैं अब एक्जाम देने के लिए जा रहा हूं या कोई भी कंपेटिशन फाइट करन और मैत की तियारी बराबर चलेगी और निशीत रूप से उनको एक नया मुकाम मिलेगा यही कहना चाहूंगा तिमार जी में बहुत बहुत धन्यवाद और पुने आपको बहुत सारी बदाईया पुरी जानकर हमें दिये आगे का जो प्लान है उसकी और जो वरतमान प्रण की भी है, वह है सेकंडिरी प्रणाम का प्रणामे बी बाल भाड़ो के रिजल्ट हमें साचय रहें, अब उन सब आप में इनतजा रहेगा आज के समय में कोई भी चातर चातर अध्यान करते हैं तो दुस्वी क्लास में आते ही वो अपने केरीर के बारे में सोचने लगते हैं और उसके लिए अब हमारे शेकावडी चातर में अनेक स्थानों पर कोचिंग क्लासे चलती है और पाल भारती ने यहां पर जो फांडेशन क्लासे शुरू की है उसमें पुरे शेकावडी का सबसे बड़ा नाम डॉक्टर विबेक यादव जो हैं उनको वो सुधानगर लेकर हैं ये निसीत उसे बहुत बड़ा आफसर है और बहुत बड़ी एड़्वांटे सुधानगर के विवाओं के लिए चात अचात रोंगे लिए है और वो हमारे साथ है जैसा भी बदाय जा रहा था कि आपका बहुत बड़ा अनुबव है और आपने बहुत भाई एजुकेशन प्राप्ट करके ये काबिल इसासिल के उनसे बाचित करते हैं बहुत बहुत स्वागत थासर आपका सुधानगर में कितना अच्छा लग रहा है सुधानगर में आपका काम करने जा रहे हैं देखिए काफी अच्छा लग रहा है मैं यहां के बच्हों से मिला हूँ, देरेदरेवे उनके कॉंटेक्ट में हम लोग आए हैं तो एक जहातख मेरा अनुभवर आए है उन से मिलने के बाद में यहां के बच्चे काफी ब्रिलेंट और सार्ग माइडर बच्चे हैं तो उनके साथ परेशा नहीं हमेंसा यह होती है कि बच्चा के लिए स्कूलिंग के बाद में ट्वेल्थ क्लास के बाद में आगे कोटा या सीकर जाकर आगे आए डिया नीट वगरा के लिए कोचिंग करते थे लेकिन वह बच्चा जब वहां जाता है तो टार्गेट बैच मे बच्चों के साथ कंपीट करता है सब्जेक्ट में भी और साथ में फिर उसको जूजना पड़ता है इंगलिस से तो कहीं ने कहीं मेरे मानना यह है कि बच्चे को 11 किलास से अगर आप फाउंडेशन की और रुजान उनका हो अगर फाउंडेशन में वो लोग आएं तो कहीं ने कहीं वो अच्छा बेटर कर सकते हैं उनका रिजल्ट में प्रफॉर्मेंस में अच्छी फाइदा हो सकता है तो इसलिए इस इस इलाके के अंदर को इस तरह को फाउंडेशन पहले से है नहीं तो अभी हमारे जो राइरेक्ट सरह है उन्होंने मुझे यहां का का काम सोप अपने बारे में तोड़े बता हैं आपकी सिक्साइब मेरा नाम डॉक्टर विवे क्यादव है मैं ब्स्टि फिजिक्स ओनर्स माहराजा कोलेज से एमस्टि फिजिक्स मैना इट जैपूर से हूं शिक्स टाइम नेट जेरफ हूं मैं CSI NET जेरफ हूं उसके बाद मैंने सीर मनी में फ्रांस में उसके बाद में मेरे पीजडी कंप्लेट होना के बाद में मैंने आइट बीएच यू और सियोल नेशनल उनिवर्सिटी साउथ कोरिया से मेरे पीडिएफ कंप्लेट किया है और लगबग पिछले छे साल से मैं स्कूलिंग के अंदर फॉंडेशन के मैं इनके बैच में पिछले 6 सालों से पढ़ा रहा हूं और अभी ये सुजान कड में आगे हमारा नेक्स्ट प्लानिंग है कि हम पाउंडेशन को अच्छे रूप से चलाएं यहां पर बच्चों को जो सीकर और कोटा में मिल रहा है वही सब कुछ हम यहां पे उनको देने क कर रहे हैं ताकि बच्चे को जो भी हो टार्गेट बैच की तरह है पूरी फेसिलिटी यहां पर मिलें डुक्साब एक बहुत महत्मुन सवाल है आज कल थोड़ी शी पढ़ाई इंजिनिन चेतर में कर ली जाए तो बच्चे की दिमाग में एक होता है कि मैं विदेश सरा ज यह और बाहर भी में रहके आया हूँ लेकिन कहींने कहीं हम अगर बाहर जा के खुब पैसा भी कमा सकते हैं वहां अच्छी लाइफ हाइप की हमारी एंडिया से तो कंक पी कपी गुना दस गुना बाहत रहतर वह पे लाइप स्टैल है उनकी लेकिन कहींने कर हम यह यह लग सब्सक्राइब, चल रहा है उसमें अपने साइन्ज को टेकनीकल को रिशर्च को इतना इंपोतन्स नहीं है जतना बाहर की कंट्रीज में है लेकिन फिर भी हम उस चीज को नेगलेक्ट ना करते भी बाहर जाकर अपने रिशर्च को डिलीवर करें वो ज्यादा अच्छा नहीं है हम कहीने कहीं अपने इंडिया के अंदर देरी ग्रोथ करेंगे तो शायद यह सारा जो भी कुछ चल रहा है वो सारा चेंज हो एक रिशर्च के मामले में भी लोगों के द्यान जाए और इंडिया काफी अच्छी आज विकास से उपर निकल के आ गया हो विक्सित कंट्रीज के दोर में सामिल हो चुका है तो कहीने कहीं यह सब चीजें मौर मौस्ट इंपोर्टेंट है जो हम इंडिया को डिलीवर करने की कोशिश करें हमारे बच्चों को हम इस लायक बनाएं और अभी आपने पूर एक साल पर ले डेर साल पर ले ओबामा के इक स्पीस था उसमें क मतलब चिंताशायर की थी कि इंडिया जो रिसर्च और सेंट वो कहीने का यूएस से रिसर्च और बहुत सारे लोग हैं जो थोड़ी सी तक्षिनी की सिक्राप्ट करने के बाद बाहर जाने का सपना देखते हैं लेकिन जो योग यता इस समय मैं देख रहा हूँ डॉक्टर विवेग जी मैं है वो बहुत बड़े पेकेज के साथ दुनिया के किसी भी कंट्री में जा सकते हैं की बाल भारती में जो ये सिवाइं दे रहें उसका लाव हमारे चेतर के युवा जरूर रुठाएंगे ये था हमारा बाल भारती उस्माति की द्याले से खास करकर में जहां पर साइंस और कॉमर्स के प्रिणाम गोश्चित होने के बाद में आज प्रतिवाओं का समान किया जिसमें जो चातर सात्रों ने टोप परिणाम दी हैं उनका यहां पर समान किया गया निश्यतुर्फ से बाल भारती जिस तरह से सिक्षा के सेतर में यूगदान अदा कर रहा है वो निश्यतुर्फ सरानी है और हम उमीद करते हैं कि यह परिणाम आगे बी इस सतर में जारे झाल झाल